नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सुधांशु और आप सुन रहे हैं जेसीआरसी विश्वविद्यालय का रेडियो बुलेटिन द वॉइस. आइए जानते हैं कुछ मुख्य खबरें। अभिनेत्री जरीना रोशन खान का चौवन साल की उम्र में निधन। अभिनेत्री जरीना रोशन खान का हाल ही में मुंबई में कार्डियक अरेस्ट के बाद निधन हो गया। वे चौवन वर्ष की थी। जी टीवी के शो कुमकुम भाग्य में खान ने इंदु दादी की भूमिका निभाई थी। जरीन की सहकलाकार श्रीति झा और शब्बीर अहलूवालिया ने कुमकुम भाग्य के सेट पर अपने समय को याद करते हुए इंस्टाग्राम पर अपनी और अभिनेत्री की तस्वीरें पोस्ट की। एक स्टंट महिला के रूप में अपना करियर शुरू करने के बाद जरीना ने कई शो और फिल्मों में अभिनय किया। कुमकुम भाग्य के अलावा उन्हें विद्या में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हुए भी देखा गया था। प्रीति जिंटा ने कहा कि मैं एक कोविड 19 टेस्ट क्वीन बन गई हूँ। प्रीति जिंटा इस समय इंडियन प्रीमियर लीग के चल रहे संस्करण में अपनी cricket team Kings Eleven Punjab का समर्थन करने के लिए यूएई में हैं। उन्होंने कोरोना वायरस के परीक्षण का इंस्टाग्राम वीडियो पोस्ट किया और लिखा कि मैं एक कोविड 19 टेस्ट क्वीन बन गई हूँ और लिखा कि ये मेरा बीसवां कोविड परीक्षण है। वीडियो के साथ प्रीति ने जैब बुलबुले में रहने के अपने अनुभव को साझा किया। एक्टर प्रभास के जन्मदिन पर अमेरिका में फिर रिलीज होगी बाहुबली टू। साउथ के सुपरस्टार प्रभास 23 अक्टूबर को अपना इकतालीसवां जन्मदिन मनाने वाले हैं। जन्मदिन पर बाहुबली टू और साहो को अमेरिका व जापान में फिर से रिलीज किया जाएगा। ये जानकारी आने के बाद मंगलवार को ट्विटर पर हैशटैग बाहुबली टू और हैशटैग प्रभास बर्थडे ट्रेंड करने लगा है। रिपोर्ट के मुताबिक यूएस के 16 शहरों में प्रभास की फिल्म बाहुबली दिखाई जाएगी। वहीं जापान और चीन में भी प्रभास की फिल्म बाहुबली सीरीज को शानदार रिस्पांस मिला था। जापान में उनकी फैन फॉलोइंग को मद्देनज़र रखते हुए वहां पर उनकी फिल्म साहो को दोबारा रिलीज किया जाएगा। क्या इस साल नवंबर में शादी करेंगी गौहर खान? बॉलीवुड एक्ट्रेस और डांसर गौहर खान इस वक्त बिग बॉस 14 में बतौर सीनियर्स नजर आ रही हैं। उनके और सिद्धार्थ शुक्ला के बीच तीखी बहस भी देखी जा चुकी है। इन सब चर्चाओं के बीच खबर यह भी है कि गौहर खान जल्द ही शादी के बंधन में बंध सकती हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो नवंबर में जैद दरबार के साथ गौहर खान शादी करने वाली हैं। कुछ समय पहले ये बात सामने आई थी कि जैद दरबार और गौहर खान एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। कुछ वक्त पहले जैद दरबार के पिता इस्माइल दरबार ने इस बात की पुष्टि भी की थी। आज के मुख्य समाचार यहीं समाप्त होते हैं। धन्यवाद।